हमारे जम्मू कश्मीर में बीजेपी से कोई लोग खुश नहीं हैं, बीजेपी को पता है। एलजी गवर्नमेंट से लोग खुश नहीं हैं, ब्यूरोक्रेट से लोग खुश नहीं हैं, ब्यूरोक्रेट्स का और एलजी गवर्नमेंट और उसके ब्यूरोक्रेटिक सेटअप का आपस में तालमेल नहीं है।
तो
पॉलिटिशियंस के कुछ नाम आए हैं और कुछ असर रसूख वालों के नाम आए हैं। अभी तो इसमें हमारे आईपीएस ऑफिसर्स, आईएएस ऑफिसर्स और उनकी कितनी प्रॉपर्टीज हैं, उन्होंने कितनी डिटेल्स भरी हैं अपनी प्रॉपर्टीज की और जिन्होंने नहीं भरी हैं, तो there is lot to come. And you know कि कश्मीर में भी ऐसा ही हुआ ना, वहां पे भी आपने लैंड ग्रैबिंग की और फिर जो इम्पोर्टेंट लोग हैं उनको वहां पे बसा दिया।
आप देखिए बहुत
आपने एसएसपी ले आए, आप पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी ले आए, आप कोई बड़े नेता ले आए, उनको एक एक प्लॉट दे दिया और पूरी लैंड को आपने ग्रैब कर लिया और वहां पे कॉलोनी बसा ली। लोगों के लिए नहीं है, ये बड़े मगरमच्छों के लिए है। तो आम आदमी को आप हैरास नहीं कर सकते।
नहीं है।
एक्शन उन पे जाने वाला है जिन्होंने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स बना ली हैं, कमर्शियल कॉम्प्लेक्सेस बना लिए हैं, बिग चंक लैंड्स की कॉलोनीज बना नहीं मिली, अपनों को नौकरियां बांटी, तो ये सारी चीजें अब स्ट्रीमलाइन
नौकरी
आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो रही है।
हो रही हैं। तो ये आपको ये कहा कि किसी चीफ मिनिस्टर के ऑफिस से फोन आ जाएगा एक डीसी को, तो डीसी ने आगे वो अपने सबॉर्डिनेट को ही पास ऑन करना है, तहसीलदार को करेगा, पटवारी को करेगा, रेवेन्यू ऑफिशियल्स को करेगा, नजूल ऑफिसर को करेगा। अगर वो स्टेट लैंड को एनक्रोच करना चाहते हैं या उसकी गिरदावरी चढ़ाना चाहते हैं या जो भी करना चाहते हैं, म्यूटेशन करवाना चाहते हैं, तो उस बेचारे पटवारी को या तहसीलदार को या एसडीएम को हम क्यों आ, वो कर रहे हैं, ब्लेम कर रहे हैं।
आदाब नाज़रीन, हालिया दिनों जम्मू कश्मीर की सरकार की तरफ से एक हुक्मनामा सादिर किया गया जिसमें कहा गया है कि तमाम तर डीसीज़ को ये हुक्मनामा सौंपा गया है कि जितना भी स्टेट लैंड, खास चराई लैंड जो जिस पर कब्जा किया गया है उसको खाली करवाए। और इस हवाले से कई दिनों से जो है तमाम तर डीसी जो है लगे हुए हैं और कई जगहों पर स्टेट लैंड जो है खाली किया जा रहा है। फिलहाल इसी मुद्दे पर इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है समाजी कारकुन Ruchi Khan. Ruchi Khan जी, सबके से पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया।
शुक्रिया।
आपसे जानना चाहूंगा जो इस वक्त कार्रवाई की जा रही है सरकार की तरफ से, किस तरह इस कार्रवाई को देख रहे हैं आप?
देखो आशिक, ऐसा है कि टाइम टू टाइम सरकार हमें हिंट्स दे रही थी कि आपके पास कितनी प्रॉपर्टी है, आ, मतलब आप एक पोर्टल है उस पर आप अपने आप को रजिस्टर करें, आप बताएं कि कितनी प्रॉपर्टीज़ एक एक इंसान के पास है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के पास कितनी हैं, और ऐसी बहुत सी चीज़ें मतलब स्ट्रीमलाइन हो रही थी, वेबसाइट्स बन रही थी, हर एक चीज़ को आप स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश कर रहे थे। अब ये गाज कभी ना कभी हम सब पे गिरनी थी। और ये अगर ऐसा समय आया है, क्योंकि ऐसा हुआ है कि ना तो जम्मू के लोग खुश हैं ना कश्मीर के लोग खुश हैं, और ज़्यादतियाँ हमारे साथ भी हुई हैं, ज़्यादतियाँ हमारे कश्मीरी भाइयों के साथ भी हुई हैं, और ज़्यादतियाँ करने वाले कुछ चुनिंदा लोग हैं। मतलब ये ऐसा हो रहा था, जितनी भी सरकारें आई, I me and myself, मतलब मैं हो जाऊं, मेरा भाई हो जाए, मेरी बहन हो जाए और मेरे कुछ लोग हो जाएं, तो उन्हीं को पावर्स मिल रही थी, वही अपने सारा you know सरमाया तैयार करते जा रहे थे। आम आदमी पहले भी सफ़रर था, आज भी सफ़रर है। बट ये स्टेप मुझे लगता है कि कभी ना कभी जो मतलब ये जो मरहला आया है, ये कभी ना कभी होना था। और मुझे लगता है कि this is the time when we should you know take a call. और एक आम आदमी जो छोटी सी पीस ऑफ लैंड पे एक घर बना के रह रहा है, उनको कतई डरने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म, हम्म।
हमारे एलजी साहब ने कहा है कि वो छोटे आदमियों को बिल्कुल परेशान नहीं करेंगे। और इसमें मतलब एक याचिका दी गई है हमारे सुप्रीम कोर्ट में, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, और हमारे जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस हैं चंद्रचूड़ साहब, उन्होंने, जस्टिस चंद्रचूड़, उन्होंने भी कहा है कि मैं इस you know याचिका को बड़े गौर से सुनूंगा और फिर मैं अपना मतलब अपना फैसला दूंगा। और मुझे लगता है चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ जो हैं बहुत सीजन्ड आदमी हैं और बहुत कंसिडरेट हैं, वो जो भी अपना राय देने वाले हैं वो हम सबको कबूल होनी चाहिए और वो निष्पक्ष होनी चाहिए है। और वो यकीनन छोटे आदमी के लिए उसमें कोई मतलब पहाड़ नहीं गिरने वाला। ये गाज उन पे, हाँ,
तो गरीब पर पहाड़ नहीं गिरेगा, लेकिन जो गरीब आज सड़कों पर है इस फैसले के खिलाफ, जो गरीब आज कई सारे दिनों से प्रोटेस्ट पर है, उन गरीबों को क्या मैसेज देना चाहेंगे आप, क्या कहना चाहेंगे उन गरीबों का?
मैं उन गरीब भाइयों को ये मैसेज देना चाहूँगी कि अगर आपने अपना छोटा सा कोई घर बनाया है या छोटी सी पीस ऑफ लैंड है, आप अपने जो भी आपके एरिया के जिस हल, मतलब आप डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में जाके, आप अपने डीसी ऑफिस में जाके अपनी म्यूटेशन चेक करवाइए और देखिए देखिए एक बार ऐसा हुआ था कि जब 47 के बाद लोग यहाँ पे आके बस गए, बस गए तो कोई कहीं से आया था, कोई कहीं से आया था, तो 57 में आ, 57 से लेके 71 तक की जो जहां पे बस गया था, तो गवर्नमेंट ने कहा था कि उनको टेनेंट्स राइट दिए जाएं या मालिकाना हुकूक दिए जाएं, जो कि कुछ लोगों ने जो अवेयर थे उन्होंने जाके मालिकाना हुकूक ले लिए, कुछ लोग ने नहीं लिए, तो उनके पास टेनेंटशिप ही रह गई, तो उनके नाम पे म्यूटेशंस होंगी।
हम्म, हम्म। हकूक दिया जाए, बिल्कुल।
जो अगर कोई लोगों ने चूक कर दी, you know अनमाइंडफुली उनके दिमाग से हो गया, या कोई घर में बड़ा नहीं था जो जाता चक्कर काटता, तो उस वक्त के मतलब अगर नहीं है तो this is the time for them to go to approach their DCs and you know narrate your stories, and DCs are there to listen to their woes and cries.
बिल्कुल।
ये जो गाज है ये उन लोगों पे गिरी है जिन्होंने uh, you know अपने सरमाए बनाए हैं। वो आई मी एंड my self वाला किस्सा, वो बहुत गिने चुने लोग हैं।
आपने कहा गिने चुने लोग हैं, गिने चुने लोग अगर है Ruchi Khan जी, आप बता दीजिए ना कौन है, ताकि जम्मू कश्मीर की आवाम को पता चले कि कौन थे जिनकी वजह से आज वो सड़कों पर है, पता चले उनको कौन थे।
और देखो, मैं किसी एक का नाम क्या लूं, आप अभी तो ये जो लिस्ट है ये तो वायरल हो चुकी है।
हम्म, हम्म।
आप ये देखिए कि हमारी जितनी भी गवर्नमेंट्स रही हैं, नफरत के बीज बोना आ, मतलब आ, कब से शुरू हुआ है? जब हम ये डिक्लेयर करते हैं कि फलां मतलब जम्मू में या कश्मीर में एक जगह पे लैंड आइडेंटिफाई की जाए जहां पे मुस्लिम्स की कॉलोनी डेवलप होगी।
जिस तरह आज पंडितों के लिए आप कश्मीर में लैंड ढूंढ रहे हैं, तामीर करने के लिए कॉलोनियां, रिहायशी कॉलोनियां,
देखो, कश्मीरियों के लिए, पंडितों के लिए हम ऐसे नहीं करें करने चाहिए हैं, क्योंकि कश्मीर जो है सिर्फ कश्मीरी मुसलमानों का नहीं है ना, वो तो कश्मीरी पंडितों का भी उतना ही था। हाँ, ये एक जो हमारा एक्सोडस हुआ, जो एक ये हिस्ट्री में एक वो काला मतलब इन वाकया हुआ, तो उस वक़्त जब ये लोग आ गए तो अब हम उनको वहाँ पे दोबारा भेजने के लिए अगर हम कह रहे हैं कि कोई एक जगह मतलब इनको बसाया जाए जहाँ पे ये सिक्योर फील करें, so that's a different topic.
बिल्कुल हर कोई काला, हम्म हम्म हम्म।
But this when you you know publicly you know give this verdict कि हम जी जम्मू में एक मुस्लिम कॉलोनी uh, बनाएंगे, आज से पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ करता था। जम्मू में कितने ऐसी जगह हैं जहां हिंदू और मुस्लिम बहुत आराम से अमन माना अमान से रहते हैं। आप तालाब खटीका देखिए, वहां पे सिक्सटी फोर्टी की रेशो होगी, कभी कोई ऐसी इंसिडेंट नहीं हुआ, कभी हिंदू मुस्लिम नहीं हुआ।
कभी हिंदू मुस्लिम नहीं थे,
और मतलब वी आई I remember कि हम लोग वहां पे इतने आपस में मिलजुल के रहते हैं कि कभी कोई ऐसी बात ही नहीं हुई। मगर जब भी कोई ऐसी बात होती है, हिंदू मुस्लिम इंसिडेंट कहीं भी होता है, मतलब कहीं भी कोई ऐसा वाकया होता है, तो बठिंडी का नाम सबसे पहले आता है, सारे मुस्लिम्स हैं।
क्योंकि बठिंडी में सबसे ज्यादा मुस्लिम्स रहते हैं। हम्म
और अगर आप कोई शरारत करने के लिए कहीं एक मतलब हिंदुओं के दिलों में आपने नफरत के बीज बोए, आप ये किसी भी सरकार को मैं मतलब इसका दोष नहीं देना चाहती हूँ, मगर आपने कम्युनलिज्म और ये जो रेडिकलाइजेशन है इसका बीज बोया, तो वो कहीं ना कहीं अपनी जगह हिंदुओं को ये तकलीफ है। और मेरे जो कश्मीर के भाई हैं उनको भी ये है कि आप देखिए कि कश्मीर में भी ऐसा ही हुआ ना, वहां पे भी आपने लैंड ग्रैबिंग की और फिर जो इम्पोर्टेंट लोग हैं उनको वहां पे बसा दिया। आपने एसएसपी ले आए, आप पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी ले आए, आप कोई बड़े नेता ले आए, उनको एक एक प्लॉट दे दिया और पूरी लैंड को आपने ग्रैब कर लिया और वहां पे कॉलोनी बसा ली। तो ये सारी बातें लोगों के दिमाग में हैं, जहन में हैं, इसको ठीक करना है ना। इसको ठीक करने के लिए अगर आप किसी एक लैंड ग्रैब ग्रैबर को जाने देंगे तो फिर सिस्टम कैसे ठीक होगा?
हम्म।
स्ट्रीम लाइनिंग
लेकिन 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 Ruchi Khan जी, आपको मैं यहाँ पे रोकना चाहूँगा। इस वक्त जो कार्रवाई हो रही है, तमाम तर ज़िले के मजिस्ट्रेट्स को ये हिदायत दी गई है कि जितना भी स्टेट लैंड, घास चराई लैंड जितना भी है उसको खाली करवाया जाए। लेकिन एक गरीब जो है, एक गरीब जो है वो एक इस तशवीश में है कि शायद मेरा दो मलरे का, तीन मलरे का आशियाना जो है वो इस ऑर्डर की वजह से ढह जाएगा। आपको नहीं लगता है सबसे पहले हमें शुरुआत करनी थी उस लैंड ग्रैबर पे जिस लैंड ग्रैबर ने क्वांटिटी में जमीनें हड़प की है जम्मू कश्मीर की?
बिल्कुल नहीं, हो चुकी है आशिक, हो चुकी है।
किस बड़े, आप मुझे बताइए, बताइए, बताइए आप।
मैं बताती हूँ आपको। अभी देखिए कल फहीम टाक ने बै बजालता में जाके आपको एक वीडियो वायरल की है, उसमें उसने देखा है कि a big chunk of land जिसपे चार दीवारी की गई थी, उस चार दीवारी को स्मैश किया गया और उसमें ताज़ा एक बोर्ड लगा दिया गया, this land belongs to government, so trespassing is you know offensible, you know it is crime.
हम्म,
तो इसका मतलब है कि वो इतनी मतलब कैनाल्स ऑफ लैंड थी वो, तो अगर वो वहां पे वहां डिमोलिशिंग हुई है तो इसका मतलब है कि गाज गिरना शुरू हो गई है। इससे पहले भी आप देखिए इक्का दुक्का इंसिडेंट्स ऐसे हो रहे थे। मैं किसी को पर्टिकुलरली नाम लेके नहीं बोलूंगी, मतलब कुछ ऐसा होता है कि कुछ एक लोग पूरी कम्युनिटी का नाम बदनाम कर देते हैं, किसी एक मुआश मतलब आ, म, जैसे गुज्जर्स को कहा जाता है कि वो लैंड ग्रैबर्स हैं, सब गुज्जर लैंड ग्रैबर्स नहीं हैं। आप किसी एक दो को you know एक दो जो जिन्होंने बहुत ज़्यादा ग्रैबिंग की है उसका नाम लेके मतलब पूरी कौम को अपनी बदनाम करते हैं, तो वो सारे गुज्जर्स एक जैसे नहीं हैं।
बिल्कुल बदनाम नहीं कर सकते।
तो आ, कहने का ये मतलब है कि बड़े ही लोगों पे ये होना है, उन लोगों पे कि जिन्होंने अपने सरमाए बनाए हैं और आम आदमी के राइट्स को ओवरलुक किया है, उनको उनकी उन पे ज्यादतियां की हैं और सरकारी सरमाया लूटा है, लूटा है उन्होंने हमारी स्टेट को।
बिल्कुल लूटा है। लेकिन मैम यहाँ पर आपको रोकना चाहूंगा, आपको याद दिलाना चाहूंगा कि इस तरह की कार्रवाइयाँ हमने इससे पहले भी देखी, लेकिन वहां पर क्या होता था, जिसका असर रसूख होता था, हम कहें कि जिसका सियासी रसूख ठीक था, उसको छोड़ दिया जाता था। आपके भी जहन में कई सारे लोग होंगे जिनको छोड़ा गया, अगर गरीब पर कार्रवाई की गई, किसी गरीब का दुकान तोड़ा गया, लेकिन अमीर का कॉम्प्लेक्स जो है वो वहां का वहां रहा। आपको नहीं लगता है कि इससे पहले जो कार्रवाइयाँ की गई इसी तरह की कार्रवाई आज भी हो रही है?
सर्टनली हो रही हैं। मैं आपको ये बताती हूँ, सबसे पहले तो इस वक्त का जो प्रेजेंट सिनेरियो चल रहा है ना आशिक, वो क्या चल रहा है कि हमारे जम्मू कश्मीर में बीजेपी से कोई लोग खुश नहीं हैं, बीजेपी को पता है, एलजी गवर्नमेंट से लोग खुश नहीं हैं, ब्यूरोक्रेट से लोग खुश नहीं हैं, ब्यूरोक्रेट्स का और एलजी गवर्नमेंट और उसके ब्यूरोक्रेटिक सेटअप का आपस में तालमेल नहीं है।
बिल्कुल
तो इससे क्या हो रहा है कि सेंटर को इस बात का सब पता है, जो दिल्ली केंद्रीय सरकार है उसको पता है कि जम्मू कश्मीर में डिफरेंट तरीके की ढेर ढेर सारी प्रॉब्लम्स हैं।
हम्म
तो अब तालमेल नहीं बैठ रहा कहीं भी, तो हमने अपने आप को प्रूव भी तो करना है ना कि हम कुछ अच्छा काम करके दिखाएं, लोगों के दिलों तक पहुंचें। और जो कुछ चंद लोग different you know political party से वाबस्तगी रखते हैं, वो लोग अगर uh, आम जनता को ये एक गलत मैसेज दें कि ये छोटे लोगों पे भी ये इसका आ, उनको भी पड़ेगा या उनको भी भुगतान देना पड़ेगा, तो ये बिल्कुल गलत है।
हम्म हम्म असर पड़ेगा,
और मैं ये तो आपसे ये कहना चाहूंगी कि मीडिया की ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको छोटे इंसान, छोटे लोग जो छोटे जिनके पास छोटी छोटी ज़मीनें हैं, उनको इस चीज़ का आश्वासन देना चाहिए कि ये आपके लिए नहीं है।
रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बिल्कुल। हम्म
एलजी ने टाइम टू टाइम ये कहा है, कमिश्नर सेक्रेटरी रेवेन्यू जो हैं उन्होंने भी टाइम टू टाइम ये कहा है कि ये छोटे लोगों के लिए नहीं है, ये बड़े मगरमच्छों के लिए है।
बिल्कुल।
तो आम आदमी को आप हरास नहीं कर सकते। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टीज या कुछ ऐसे लोग जो इंस्टिगेट कर रहे हैं छोटे लोगों को और uh, सड़क पे लाने के लिए उनको मजबूर कर रहे हैं, आके धरने के लिए मजबूर कर रहे हैं, तो आपके माध्यम से, आपके ज़रिए से उन लोगों को एजुकेट करना आपका फ़र्ज़ बनता है, ना कि कोई ऐसी, मतलब मैं देख रही हूँ कि छोटी छोटी क्लिपिंग्स दिखाई जा रही हैं डिफरेंट मीडिया पर्सोनल्स की तरफ से कि यहाँ जी वो आ, आ, शुरू हो गई एनक्रोच, हाँ हाँ, जबकि वो किसी और रीज़न से हुई है।
हम्म हम्म मुनज़्ज़म कार्रवाई है, बिल्कुल।
हो सकता है वो कोई प्राइवेट एनक्रोचमेंट किसी प्राइवेट लैंड पे हुई है और उन्होंने बुलडोज़र मंगा के अपनी लैंड को रिट्रीव किया है।
बिल्कुल।
सो वो प्राइवेट को आप सरकारी एक्शन के साथ मत जोड़िए। जैसे कि मैंने आपको अभी एग्जाम्पल दिया था कि हमारी एक अपनी लैंड थी, तो जो भी था, तो मेरा कहने का मतलब है कि मीडिया की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
मीडिया की एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्योंकि हमने भी कई सारे दिनों से कुछ वीडियोस हमें भी आए जहां पर लोग इस हक में खुद निकले हैं, लोगों ने खुद ये तारबंदी जो है खुद उन्होंने उखाड़ी है, जहां कहीं पर भी ये बैरल लैंड जो है किसी ने कब्जा जमाए रखा था, तो वहां के इलाके के लोग जो है खुशी से वो निकले और उन्होंने वो तारें हटा दी।
हम्म करेक्ट,
लिहाजा लोगों को इस बात की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है।
सर्टनली।
आखिर पर रुचि जी आपसे जानना चाहूँगा, उन गरीब आवाम के लिए क्या कहना चाहेंगे जो इस तशवीश में है कि कहीं उनका घर न ढह जाए इसमें?
मैंने जैसे आपको पहले भी कहा कि उन गरीब लोगों को अपने डीसीज के साथ जाके मिलना चाहिए है और ये एडमिशन करना चाहिए है कि हमारे पास इतनी लैंड है, इसको रेगुलराइज कर दीजिए, इसका क्या कंपनसेशन देना है, आ, हम वो देने के लिए तैयार हैं, हमें बेघर ना किया जाए।
हम्म
और मुझे हंड्रेड परसेंट इस बात मैं यकीन से कह सकती हूँ कि कोई भी गवर्नमेंट उनके खिलाफ एक्शन लेने वाली नहीं है।
एक्शन उन पे जाने वाला है जिन्होंने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स बना ली हैं, कमर्शियल कॉम्प्लेक्सेस बना लिए हैं, बिग चंक लैंड्स की कॉलोनीज बना ली हैं और अपने सरमाया और अ, अ, सरकार को लूट के, हमारी गरीब जनता को लूट के उन्होंने अपने घर भरे हैं।
बिल्कुल।
तो अभी तो ये शुरुआत है आशिक, अभी तो इतना ये जो हो हल्ला मच गया है ना, वो हंगामा क्यों है बरपा, अभी तो आ, हमने जेडीए पे आना है, जेडीए की लैंड एनक्रोचमेंट होनी है, नजूल आ, मतलब जो सरकार, सरे सरकार, हाँ, तो और उसके बाद हमने आ, ये जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस की ज़मीनें हैं, अभी तो बहुत लंबी चौड़ी ये होनी है, ड्राइव होनी है।
सेरी सरकार जिसे हम कहते हैं, बिल्कुल।
अभी तो पॉलिटिशियंस के कुछ नाम आए हैं और कुछ असर रसूख वालों के नाम आए हैं। अभी तो इसमें हमारे आईपीएस ऑफिसर्स, आईएएस ऑफिसर्स और उनकी कितनी प्रॉपर्टीज़ हैं, उन्होंने कितनी डिटेल्स भरी हैं अपनी प्रॉपर्टीज़ की और जिन्होंने नहीं भरी हैं, तो there is lot to come and you know बहुत कुछ अभी पंडोरा बॉक्स है जो खुलने वाला है। So let us see, wait and watch. But मैं ये कहूँगी कि ये एक आम शहरी के लिए, हमारे जनता के लिए ये अच्छा एक अ, संदेश है और अ, अच्छी अच्छी शुरुआत इसलिए होगी कि आम आदमी को सबका चेहरा नजर आएगा और जो उनके ज़िंदगियों में और उनके करियर्स पे और उन हमारी स्टेट में जितना भी इतना अनरेस्ट फैला है, हम तरक्की नहीं कर पाए, हमारा यूथ इतना परेशान रहा, नौकरियां नहीं मिली, अपनों को नौकरियां बांटी, तो ये सारी चीज़ें अब स्ट्रीमलाइन हो रही हैं।
आहिस्ता आहिस्ता से ठीक हो रही है।
तो म- मैं कामना करती हूँ कि अ, मतलब इस बात के लिए कि हमारे जो गरीब लोग हैं वो अ, इस बात से मुतमईन रहें कि उन पे कोई कार्रवाई नहीं होगी और वो अपने अप, अपने जो डीसीज हैं अपने अ, मतलब अपने डिस्ट्रिक्ट्स के, उनको जाके मिलें ज़रूर।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये थी Ruchi Chauhan Khan जी जो कि एक समाजी कारकुन है। इनके कहने के मुताबिक उन गरीबों को घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और ये कार्रवाई जो हो रही है उन बड़े लोगों पर हो रही है जिन्होंने क्वांटिटी में जम्मू कश्मीर की ज़मीनों को आज तक हड़प किया है।